मेडिकल से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए health tips medical knowledge YouTube channel को।
Welcome दोस्तों, हमारे YouTube channel पर आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों मैं हूं हेमंत और आपके लिए लेके आया हूं CHO का मॉडल टेस्ट पेपर। इसके अंदर 25 क्वेश्चन है, तो आपको क्वालिफाइंग के लिए 18 क्वेश्चन लेके आना है। अब टेस्ट कैसे देना है, टेस्ट देने के लिए क्या करना है, आपको अपनी कॉपी और पेन उठाना है, 1 से 25 तक आपको लिख देना है। जैसे ही मैं क्वेश्चन को डिस्प्ले करूं, आपको अपना आंसर अपनी नोटबुक में लिखना है और फिर मेरे आंसर से आपके आंसर को मिलाना है। यदि आपका कोई क्वेश्चन गलत होता है तो 0.25 मार्क्स को नेगेटिव करना है। बाद में जब वीडियो का एंड हो जाए, इसके बाद में वीडियो के एंड होने के बाद में आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है कि आपने कितने अंक प्राप्त किए। दोस्तों अगर आपके कम नंबर भी आते हैं तो निराश होने की बात नहीं है, क्योंकि हो सकता है क्वेश्चन एग्जाम में पूछे भी जाए और ना भी पूछे जाए, लेकिन इससे क्या होगा, आपकी एक प्रैक्टिस होगी एग्जाम देने की कि एग्जाम को हम दें तो हमारे अभी अगर हम एग्जाम दें तो हमें कितने नंबर आ सकते हैं। तो दोस्तों बने रहिएगा वीडियो में, वीडियो को पूरा देखिएगा। आधा अधूरा देखने से क्या है कि देखो, पूरा देखने से, पूरा वीडियो देखने से और पूरे क्वेश्चन करने से आपको कॉन्फिडेंस आएगा कि आपके कितने नंबर आ सकते हैं। अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं क्वेश्चन के यानी कि टेस्ट के बाद में।
Which of the following drug is an ototoxic? Penicillin, sulfonamide, tetracycline, metronidazole. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? अपनी नोटबुक में लिखना है आपको। अगर आपको टाइम लग रहा है तो वीडियो को पॉज कर सकते हैं। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है टेट्रासाइक्लिन। जो टेट्रासाइक्लिन है उसका साइड इफेक्ट है क्या है? ओटोटॉक्सिक। बात करें अपन यहाँ पर तो जो टेट्रासाइक्लिन है, टेट्रा जो साइक्लिन जो मेडिसिन है, इसकी वजह से एक और इम्पोर्टेंट साइड इफेक्ट होता है, वो है फोटोटॉक्सिटी। क्या है? फोटोटॉक्सिसिटी। और एक साइड इफेक्ट और है, वो है ओटोटॉक्सिसिटी। ठीक है, ये साइड इफेक्ट है किसके? टेट्रासाइक्लिन के। यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट साइड इफेक्ट आता है इसका, जो कि मोस्टली बच्चों के अंदर होता है, उसका नाम है डेसीडुअस, डेसीडुअस टीथ। ये डेसीडुअस टीथ कैसे होता है? क्योंकि जो क्या करता है टेट्रासाइक्लिन, क्या करता है, कैल्शियम के, कैल्शियम से बाइंड करता है और कैल्शियम को बोन से रिमूव करता है। ठीक है, यानी कि जो टीथ होते हैं वहाँ से कैल्शियम रिमूव करता है, इसलिए इसकी वजह से होता है डेसीडुअस टीथ। तो कई बार एग्जाम में यहाँ से भी पूछा जाता है। ठीक है, तो ये यहाँ पर करेक्ट आंसर है वो है टेट्रासाइक्लिन।
Which of the following drug is recommended for prevention of mother to child transmission of HIV infection? यानी कि कौन सी ड्रग जो रिकमेंडेड की जाती है मदर से फीटस के अंदर एचआईवी ट्रांसमिशन को रोकने के लिए। जैसे मदर है, मदर का जो फीटस है इसके अंदर जो मदर से एचआईवी के ट्रांसमिशन के रोकने के लिए कौन सी ड्रग यूज की जाती है? टॉक्सिफेन सिट्रेट, इंडिनाविर, डिडनोसोन, नेविरापाइन। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? अपना आंसर अपनी नोटबुक में लिखना है। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है नेविरापाइन। जो नेव-, नेविरापाइन है ये क्या है? यानी कि जो ट्रांसमिशन को रोकती है किसके? एचआईवी को, और किससे? मदर टू फीटस के अंदर, जो फीटस होता है उसके अंदर ट्रांसमिशन को रोकती है एचआईवी के। In ICDS all of the following are included except, यह क्वेश्चन को आपको अच्छे से पढ़ना है। इन आईसीडीएस, जो आईसीडीएस स्कीम है उसमें किस किस को इंक्लूड किया जाता है एक को छोड़कर? Immunization, health education, prevention of iodine deficiency disorder, supplementary nutrition. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? आंसर को अपनी नोटबुक में लिखना है। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है prevention of iodine deficiency disorder. देखो यहाँ बात किया गया, किया गया इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विस के अंदर। देखो इम्यूनाइजेशन को भी इंक्लूड किया जाता है, हेल्थ एजुकेशन को भी इंक्लूड किया है, सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन को भी इंक्लूड किया है, लेकिन इसको इंक्लूड नहीं किया है क्योंकि इसका अलग से ही प्रोग्राम चलता है। ठीक है। Which of following vaccine is contaminated can cause toxic shock syndrome? कौन सा वैक्सीन कंटामिनेशन होने के बाद में टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम कर सकता है? Measles vaccine, DPT vaccine, hepatitis B vaccine, polio vaccine. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर कौन सा होगा? यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा मीजल्स वैक्सीन। यानी कि जो मीजल्स वैक्सीन है, यदि मीजल का वैक्सीन क्या हो गया, कंटामिनेटेड हो गया, यानी कि आपने 4 आवर से ज़्यादा वाइल्स को ओपन करते हुए रख दिया है और वो कंटामिनेशन हो गया, तो उसकी वजह से क्या हो सकता है, टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम हो सकता है। ठीक है, टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम हो सकता है। तो यहाँ पर जो वो है कौन सा है, मीजल्स का vaccine.
नेक्स्ट बात करें, which of the following drug in DOTS therapy can cause deafness, यानी कि जो डॉट्स के अंदर जो ड्रग्स होती है, डॉट्स ये जो प्रोग्राम है किसके लिए यूज किया जाता है, इसको ट्यूबरक्लोसिस के, के, अ, ट्यूबरक्लोसिस के ट्रीटमेंट के लिए यूज किया जाता है डॉट्स को। तो इसके अंदर कौन सी ड्रग है जिसकी वजह से डीफनेस हो सकता है? इथाम्ब्यूटोल, आइसोनियाजिड, रिफाम्पिसिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है स्ट्रेप्टोमाइसिन। जो स्ट्रेप्टोमाइसिन ड्रग है इसकी वजह से क्या हो सकता है? डीपनेस हो सकता है, क्योंकि ये क्या करता है, जो एट क्रेनियल नर्व होती है, कौन सी एट क्रेनियल नर्व होती है, उसको क्या करता है, डैमेज करता है। डैमेज होने की वजह से क्या हो सकता है, डीपनेस, ठीक है, डीफनेस हो सकता है। बाकी बात करें अपन इथाम्ब्यूटोल की, तो इसकी वजह से क्या होता है, ऑप्टिक न्यूराइटिस यानी कलर ब्लाइंडनेस होता है इसकी वजह से। आइसोनियाजिड की बात करें तो इसकी वजह से क्या हो सकता है, इसकी वजह से पेरिफेरल न्यूराइटिस होता है। रिफाम्पिसिन की वजह से क्या होता है, रिफाम्पिसिन की वजह से red orange, red orange urine आता है, ठीक है, रेड ऑरेंज यूरिन आता है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है वो है streptomycin. The cycle of disaster consist of the following components. जो डिजास्टर का जो साइकिल है उसके अंदर कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं? Mitigation, preparedness, response, recovery, preparedness, vulnerability assessment, risk assessment, recovery. Mitigation, risk assessment, response and recovery, none of above. यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया है डिजास्टर, यानी कि जो डिजास्टर का जो साइकिल है उसके अंदर किस क्या होता है, डिजास्टर का जो साइकिल होता है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा? अगर आपको टाइम लग रहा है तो वीडियो को आप पॉज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है mitigation, preparedness, response and recovery. देखो यहाँ पर बात करें मिटिगेशन, प्रिपेयर्डनेस, रेस्पॉन्स और रिकवरी। मैं आपको समझा देता हूँ क्या होता है ये। बात करें अपन, देखो मिटिगेशन यानी कि कैपेसिटी बिल्डिंग करना, जो कैपेसिटी होती है वो बिल्डिंग करना। जैसे कि, आ, जैसे कि मान लो डिजास्टर कोई सा, जैसे, आ, आ, जैसे फ्लडिंग हो, तो यानी कि जो बाढ़, बाढ़ प्रभावित है, तो वहाँ पर अगर मान लो डिजास्टर है तो क्या करना है, सबसे पहले जो स्टेट है वहाँ का स्टेट है उसकी कैपेसिटी और वहाँ के हॉस्पिटल्स की जो, अ, अवेलेबिलिटीज़ है उनकी कैपेसिटी को बिल्डिंग करना, फिर उसके लिए प्रिपेयर होना, प्रिपरेशन करना, और फिर अगर डिजास्टर होता है तो उसका रेस्पॉन्स कराना, यानी कि उसमें, अ, रेस्पॉन्स करना, और इसके बाद में रिकवरी, यानी कि, यानी कि उसको रिकवरी करना, यानी कि रिकंस्ट्रक्शन करना।
The state disaster management authority is headed by governor, chief minister, secretary of the state, none of above. यानी कि तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ पे करेक्ट आंसर है वो है chief minister. The state disaster management authority is headed by, यानी कि जो स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट की अथॉरिटी कौन होती है? तो यहाँ पर होता है चीफ मिनिस्टर, यानी कि मुख्यमंत्री। ऐसे ही अगर बात करें अपन सेंट्रल गवर्नमेंट की अगर बात करें तो सेंट्रल गवर्नमेंट की जो अथॉरिटी होती है, यानी कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट की जो अथॉरिटी होती है वो कौन होता है? प्राइम मिनिस्टर, उसका होता है प्राइम मिनिस्टर। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, होगा अपना बी वाला। एक क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट कब लागू हुआ? तो डिजास्टर मैनेजमेंट एक्ट जो लागू हुआ है वो 2005 को लागू किया गया। बात करें अपन next, disposal of placenta at PHC is done by dry burning, deep burial, boiling, treated with bleaching powder and burial. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है अपना कौन सा करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर? यहाँ पे करेक्ट आंसर है वो है डीप ब्यूरियल। यहाँ पे बात कर रहे हैं किसकी? पीएचसी की। तो पीएचसी पे जो प्लेसेंटा होती है, यानी कि जो ह्यूमन एनाटॉमिकल पार्ट होते हैं, उसका यहाँ पर क्या किया जाता है? डीप ब्यूरियल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें अपन, packet of oral contraceptive pills consist of number of pills, यानी कि जो पैकेट होता है, कौन सा ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव का जो पैकेट होता है उसके अंदर कितनी पिल्स होती है? 21 contraceptive and 7 iron pills, 28 contraceptive pills and 5 iron pills, 23 contraceptive pills and 5 iron pills, 14 contraceptive pills and four, 14 iron pills. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है अपना पहला वाला। बात करें अपन यानी कि एक पैकेट की, तो एक पैकेट के अंदर 21 तो क्या होती है? कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स होती है, यानी कि ये होती है हार्मोनल टेबलेट्स होती है। और जो 7 टेबलेट होती है वो किसकी होती है? आयरन, आयरन की टेबलेट होती है। टोटल कितनी होती है? 28 टेबलेट होती है। In following which is not a respiratory tract infection? Chicken pox, diphtheria, mumps, polio. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या है? आपको आंसर अपनी नोटबुक में लिखना है। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है पोलियो। देखो क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन में पूछा है कि कौन सा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन नहीं है। तो यहाँ पर चिकन पॉक्स भी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन है, डिप्थीरिया भी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन है, मम्प्स भी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का इन्फेक्शन है। बात करें आप मम्प्स की सोच रहे होंगे तो इसके अंदर पेरोटिड जो ग्लैंड होती है, पेरोटिड वो ग्लैंड होती है, इन्वॉल्व होती है, किसके अंदर स्वेलिंग आती है, मम्प्स के अंदर। लेकिन जो मम्प्स का, जो मम्प्स का रूट ऑफ इन्फेक्शन है वो कौन सा है, रूट ऑफ इन्फेक्शन है रेस्पिरेटरी, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट। जो रूट ऑफ इन्फेक्शन है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है। लेकिन पोलियो का जो रूट है इन्फेक्शन का वो है गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल, इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, ठीक है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा, होगा अपना polio. Level of prevention that include specific protection is primordial, primary, secondary, tertiary. यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछा है कि जो स्पेसिफिक प्रोटेक्शन है वो किस प्रकार का प्रिवेंशन है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है प्राइमरी प्रिवेंशन। बात करें अपन स्पेसिफिक प्रोटेक्शन, जैसे कि विटामिन ए, जो विटामिन ए है उसके प्रोफाइलैक्सिस प्रोग्राम हो, या विटामिन ए का प्रोफाइलैक्सिस दिया हो, या फिर आपने वैक्सीनेशन दिया हो, ये भी किसके अंदर आता है, स्पेसिफिक प्रोटेक्शन के अंदर। तो ये क्या है, प्राइमरी प्रिवेंशन है। Seven clean practice under strategies for elimination of neonatal tetanus include all except, यानी कि बात कर रहे हैं यहाँ पर सेवन क्लीन प्रैक्टिस की, उसके अंदर कौन सा इंक्लूड नहीं किया गया है। इसमें तीन तो ऐसे जिनको इंक्लूड किया गया है और एक ऐसा है जिसको इंक्लूड नहीं किया गया है। Clean surface of delivery, clean hands of attendant, new blade for cutting the cord, clean airway. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर आपको अपनी नोटबुक में लिखना है। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है क्लीन एयरवे। देखो इसको भी इंक्लूड किया गया है, इसको भी इंक्लूड किया गया है और new blades for cutting cord इसको भी इंक्लूड किया गया है। यानी कि जब डिलीवरी होती है तब क्लीन सरफेस रखना है, क्लीन हैंड रखना है और न्यू ब्लेड को ही यूज करना है। ये इसके अंदर इंक्लूड नहीं है, तो यहाँ पर चौथा वाला करेक्ट आंसर होगा। मैं आपको बता देता हूँ। देखो सेवन जो प्रैक्टिस होती है वो होती है, एक तो क्लीन हैंड होना चाहिए, यानी कि जब डिलीवरी करवा रहे हैं उनके हैंड वॉश होना चाहिए, क्लीन होना चाहिए। क्लीन पेरिनियम यानी जो पेरिनियम एरिया है उसको क्लीन करना है। क्लीन डिलीवरी सरफेस, जिस डिलीवरी पर क्लीन, अ, करवा रहे हैं यानी कि जिस सरफेस पर डिलीवरी करा रहे हैं वो एकदम क्लीन होना चाहिए। क्लीन कटिंग यानी क्लीन कटिंग यानी कि जो ब्लेड होती है वो क्लीन होना चाहिए।
क्लीन कोड टाइंग, यानी कि जो जिससे आप बांध रहे हो वो क्लीन होना चाहिए, क्लीन कोड केयर और क्लीन ग्वेज, जो क्लीन क्लीन ग्वेज को यूज करना है। तो ये सेवन क्लीन टेक्निक्स है, पहले फाइव क्लीन टेक्निक्स था, फिर सिक्स हुआ, अभी सेवन क्लीन टेक्निक्स को यूज किया जा रहा है प्रिवेंशन ऑफ टीटनस के लिए। बात करें अपन नेक्स्ट, अंडर जननी सुरक्षा Yojana for female who delivered in government hospital in rural areas is paid. ठीक है, यानी कि अंडर जे जननी सुरक्षा योजना के अंतर्गत जे एस एस वाई के अंतर्गत कितना पेमेंट दिया जाता है अगर रूरल एरिया की लेडी है तो, जो रूरल एरिया की लेडी है तो उसको कितना पेमेंट दिया जाता है, one thousand, two thousand, twelve hundred, fourteen hundred. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है क्या होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर, यहाँ पे करेक्ट आंसर है वो है फोर्टीन हंड्रेड। ठीक है, यानी कि फोर्टीन हंड्रेड दिए जाते हैं किसको, जो मदर है उसको, अगर वो रूरल एरिया की है तो। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है चौथा वाला। बात करें अपन latest name of infect infectious hepatitis is, यानी कि जो लेटेस्ट नेम किसका है, इन्फेक्शियस हेपेटाइटिस। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर, hepatitis A, hepatitis B, hepatitis C, hepatitis D. तो किसका नाम है, इन्फेक्शियस हेपेटाइटिस। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है हेपेटाइटिस ए, यानी कि जो हेपेटाइटिस ए है उसका नाम क्या है, इन्फेक्शियस हेपेटाइटिस, क्योंकि इसका जो रूट है ट्रांसमिशन का वो कौन सा है, फीको ओरल रूट। ठीक है, कौन सा है, फीको ओरल रूट, यानी कंटामिनेटेड वाटर और कंटामिनेटेड फूड से भी हो सकता है। कौन सा, hepatitis A. Integrated child development services provide amount of calories and protein to adolescent girls, 300 calories and 8 to 10 gram protein, 500 calories and 20 to 25 gram protein, 600 calories and 16 to 20 gram protein, 200 calories and 5 to 8 gram protein. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पर पूछा है क्वेश्चन में जो एडोलसेंट गर्ल होती है, यानी कि एडोलसेंट गर्ल जिनकी एज, यानी कि जिनकी एज अंडर 19 होती है, ठीक है, अंडर 19 होती है, वो एडोलसेंट गर्ल्स होती है, उनको कितनी कैलोरीज और न्यूट्रिशन सप्लीमेंट दिया जाता है, प्रोटीन सप्लीमेंट दिया जाता है इन आईसीडीएस प्रोग्राम के अंतर्गत। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है 500 calories and 20 to 25 gram protein, यानी कि 500 तो कैलोरीज दी जाती है, ठीक है, और 20 से 25 ग्राम प्रोटीन दिया जाता है। नेक्स्ट बात करें अपन, solution use to irrigation of cerumen in the ear. Ear के अंदर कौन सा सॉल्यूशन इरिगेशन के लिए यूज में किया जाता है, यानी कि जो सेरुमन को निकालने के लिए। Normal saline, sterile water, aseptic lotion, tap water. तो कौन सा सॉल्यूशन यूज किया जाता है? अपना आंसर अपनी नोटबुक में लिखना है। यहाँ पे करेक्ट आंसर है वो है नॉर्मल सलाइन। देखो बात करें अपन यहाँ पर सेरुमन को इरिगेशन करने के लिए, तो नॉर्मल सलाइन इसके लिए यूज में किया जाता है। देखो टैप वाटर और वार्म वाटर इनको क्यों नहीं यूज में लिया जाता है? क्योंकि इनकी ऑस्मोलरिटी बॉडी की ऑस्मोलरिटी से कम होती है, या कम होती है या फिर ज़्यादा होती है। लेकिन नॉर्मल सलाइन की जो ऑस्मोलरिटी होती है वो बॉडी की ऑस्मोलरिटी के बराबर होती है, इसीलिए नॉर्मल सलाइन को यूज किया जाता है। यदि हम कम ऑस्मोलरिटी का लेंगे तो जो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन होती है, कौन सी होती है? जो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन होती है उसके अंदर क्या हो सकता है? स्वेलिंग हो सकता है, इसलिए हम किसको यूज करेंगे? नॉर्मल सलाइन को। Early sign of glaucoma, loss of peripheral vision, halos around light, headache, diminished accommodation. तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ पर पूछा है ग्लूकोमा का अर्ली साइन, तो ग्लूकोमा का अर्ली साइन कौन सा है? यहाँ पे करेक्ट आंसर है वो है डिमिनिश्ड अकोमोडेशन। क्या होता है ग्लूकोमा की बात करें अपन तो ग्लूकोमा के अंदर जो ग्लूकोमा होता है उसके अंदर क्या होता है? इंट्रा आईओपी यानी कि आईओपी इंट्रा ओकुलर प्रेशर बढ़ जाता है। जब इंट्रा ओकुलर प्रेशर बढ़ेगा यानी कि आई के अंदर क्या हो जाएगा? इंट्रा ओकुलर प्रेशर बढ़ जाता है। ये आई है और यहाँ पर क्या है? लेंस है। जब यहाँ का इसका इंट्रा ओकुलर प्रेशर बढ़ जाएगा, जब आईओपी बढ़ेगा तो उसकी वजह से क्या होगा? लेंस के अकोमोडेशन में प्रॉब्लम आ जाएगी। इसीलिए सबसे पहला जो साइन है वो है diminished accommodation. Bleeding between the menstrual cycle is called menorrhagia, dysmenorrhoea, metrorrhagia, oligomenorrhoea. तो यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछा है? ब्लीडिंग होना मेंस्ट्रुअल साइकिल के बीच के अंदर, बीच में, उसे क्या कहते हैं?
तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? अपना आंसर अपनी नोटबुक में लिखना है। अगर आपको टाइम लग रहा है तो वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं। यहाँ पे करेक्ट आंसर है वो है मेटोरेजिया। बात करें देखो मेटोरेजिया की, बात करें अपन मेनोरेजिया, डिसमेनोरिया, ओलिगोमेनोरिया, ओलिगोरिया है, ओलिगोरिया नहीं है, ओलिगोमेनोरिया आना चाहिए। बात करें अपन यहाँ पर देखो मेटोरेजिया, जैसे कि मान लो किसी महिला का साइकिल एक से लेकर अट्ठाईस दिन का है, ठीक है, एक से लेकर अट्ठाईस दिन का है, लेकिन बीच बीच में ब्लीडिंग होती रहती है, तो उसे क्या कहते हैं अपन? मेटोरेजिया कहते हैं। मान लो दसवें दिन पे ब्लीडिंग हो गई, फिर सोलह पे हो गई, फिर सत्रह पे हो गई, यानी कि बीच बीच में अगर ब्लीडिंग हो रही है तो उसे कहेंगे अपन मेटोरेजिया। अगर बात करें अपन यानी कि जो पे मेंस्ट्रुअल साइकिल कितने दिन का होता है, वन से ट्वेंटी एट डेज का होता है, और यहाँ पर जो ब्लीडिंग होता है एक से चार या एक से पाँच दिन का होता है ब्लीडिंग फेज, यानी कि अगर ये फेज सात दिन या आठ दिन का पहुंच जाता है तो उसे कहते हैं अपन मेनोरेजिया। क्या कहते हैं उसे अपन? मेनोरेजिया, यानी कि एक्सेसिव ब्लीडिंग होना ड्यूरिंग मेंस्ट्रुअल फेज के दौरान। यहाँ पर बात करें डिसमेनोरिया की, तो यानी कि पेनफुल मेंस्ट्रुअल साइकिल आना। Which of the following epithelium is covered by the vaginal part of cervix? तो कौन सी एपिथेलियम कवर रखती है वेजाइनल पार्ट को और सर्विक्स को? Stratified squamous epithelium, columnar epithelium, fibres connective tissue, all of above. तो यहाँ पर क्वेश्चन को एक बार पढ़ लें, यानी कि बात करें यहाँ पर जो वेजाइनल पार्ट होता है, यानी कि जो वेजाइनल पार्ट होता है उसमें कौन सी एपिथेलियम की लेयर होती है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा होगा स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम। ठीक है, यहाँ पर लेयर्स के रूप में होती है कौन सी? स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम की टिश्यू की लेयर। बात करें अपन next, mitral valve situated between R A and R V, L A and L V, aorta and L V, P A and R V. ठीक है, यहाँ पर बात करें किसकी? मिट्रल वाल्व की। जो मिट्रल वाल्व है वो कहाँ पर सिचुएटेड होता है? आर ए का मतलब right atrium, R V right ventricle, right ventricle, left atrium, left ventricle, aorta and left ventricle. ठीक है, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है अपना, जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा अपना L A and L V, यानी कि left atrium and left ventricle, यानी कि जो हार्ट होता है, ठीक है, जो हार्ट होता है उसके अंदर क्या होता है, यहाँ पर जो वाल होता है, ठीक है, हार्ट के अंदर जो वाल होता है वो कहाँ पर सिचुएटेड होता है? यहाँ पर बात करें अपन जो वाल की, तो ये जो सिचुएटेड होता है वो होता है ये यहाँ पर सिचुएटेड होता है कौन सा? मिट्रल वाल्व, और इसे हम बाइकस्पिड वाल्व के नाम से भी जानते हैं। Next question, CB NAAT diagnosis used for find out. जो सीबी नाट डायग्नोसिस है वो किसके फाइंड आउट के लिए यूज की जाती है? Malaria, typhoid, chicken pox, tuberculosis. तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? अपना आंसर अपनी नोटबुक में लिखना है। यहाँ पर करेक्ट आंसर है वो है ट्यूबरकुलोसिस। जो सीबी नाट डायग्नोसिस है वो किसके लिए यूज की जाती है? ट्यूबरकुलोसिस के लिए। मलेरिया को तो हम पेरिफेरल स्मीयर से देखते हैं या फिर मलेरिया के किट से चेक कर सकते हैं। टाइफॉइड के लिए विडाल टेस्ट यूज करते हैं। तो यहाँ पर बात करें अपन सीबी नाट डायग्नोसिस वो ट्यूबरकुलोसिस के लिए यूज की जाती है। नेक्स्ट बात करें, which of the following should be covered during phototherapy. Phototherapy के दौरान किनको कवर्ड रखना चाहिए? Eye and genitalia, eye and oral cavity, eye and umbilicus, none of above. तो किस ऑर्गन को कवर रखना चाहिए? यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है आई एंड जेनेटाइल एरिया, यानी कि इन ऑर्गन को कवर रखना चाहिए ड्यूरिंग फोटोथेरेपी के दौरान। जो बेबी के आई है और जो जेनेटाइल एरिया है उसको क्या करना चाहिए? कवर करके रखना चाहिए। जो जेनेटाइल एरिया है और इनको कवर करके रखना चाहिए। नेक्स्ट बात करें अपन, non establishment of satisfactory air satisfactory respiration at birth is called as apnoea, hypoxia neonatorum, birth asphyxia, none. Question में क्या पूछा है? नॉन एस्टैब्लिश, ठीक है, नॉन एस्टैब्लिश, एस्टैब्लिश नहीं हुआ सेटिस्फैक्ट्री रेस्पिरेशन एट बर्थ, उसे क्या कहेंगे? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है वो है बर्थ एस्पेक्सिया, यानी कि उसे कहेंगे हम बर्थ एस्पेक्सिया। अगर एपनिया की बात करें यानी कि इसमें रेस्पिरेशन तो होता है लेकिन 30 सेकंड के लिए, 20 से 30 सेकंड के लिए ये रुक जाता है बीच बीच में, तो उसे कहते हैं अपन एपनिया। लेकिन अगर यहाँ पर एस्टेब्लिश ही नहीं हुआ कौन? रेस्पिरेशन, तो उसे कहते हैं अपन बर्थ एस्पेक्सिया। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है वो है birth asphyxia. Hospital acquired infection are called, जो हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन है उसे क्या कहते हैं? Empyretic infection, nosocomial infection, iatrogenic infection, M empathic infection. तो क्या कहते हैं हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन को?
यानी क्वेश्चन में पूछा है जब हॉस्पिटल के अंदर कोई इन्फेक्शन एक्वायर्ड होता है तो उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है वो है नोजोकोमियल इन्फेक्शन। देखो यहाँ दो, दो में आप कंफ्यूज हो रहे होंगे, इट्रोजेनिक और नोजोकोमियल इन्फेक्शन में। यानी कि जब कोई हॉस्पिटल में एडमिट होता है, अगर उसको कोई दूसरा इन्फेक्शन लग जाता है तो उसे कहते हैं अपन नोजोकोमियल इन्फेक्शन। यदि इन्फेक्शन किसी प्रोसीजर के दौरान लगा हो, ठीक है, यानी कि प्रोसीजर के दौरान लगा हो तो उसे कहेंगे अपन एटेरोजेनिक इन्फेक्शन। ठीक है, सबसे कॉमन हॉस्पिटल में एक्वायर्ड इन्फेक्शन होता है वो होता है अडल्ट के अंदर यूटीआई, यानी कि urinary tract infection. The best method of teaching and rural slums population about ORS, यानी कि यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा गया है बेस्ट मेथड कौन सा है, यानी कि बेस्ट मेथड कौन सा है जो रूरल यानी ग्रामीण क्षेत्र की पॉपुलेशन को ओआरएस के बताने के लिए, यानी कि ओआरएस को समझाने के लिए बेस्ट मेथड कौन सा है। Demonstration, lecturer, role play, flash card. तो कौन सा है? यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ पे करेक्ट आंसर है वो है डेमोस्ट्रेशन, यानी कि उनको क्या करना है, डेमोस्ट्रेट कराना है, डेमोस्ट्रेट कराना है, यानी कि जो विलेज की जो पॉपुलेशन है उनको ये बताना है कि ओआरएस कैसे प्रिपेयर करते हैं, उसको डायरेक्टली डेमोस्ट्रेट करके बताना है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा वो होगा डेमोस्ट्रेशन। जो स्लम्स एरियाज होते हैं रूरल के या फिर जो स्लम्स एरियाज होते हैं उनमें हमें डेमोस्ट्रेट करने के लिए डेमोस्ट्रेशन सबसे बेस्ट मेथड है, किसके लिए, ओआरएस को टीचिंग कराने के लिए। तो कितने नंबर आए हैं आपके, 0.25 को माइनस करते हुए कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।
तो कितने नंबर आए हैं आपके कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और कैसा लगा वीडियो, अगर वीडियो अच्छा लगा तो अपने फ्रेंड्स को जरूर शेयर कीजिएगा ताकि वो लोग भी टेस्ट दे सकें। और बिल्कुल एकदम फ्री है, मुफ्त में है। ऐसे हमारे काफी टेस्ट हैं, आप प्लेलिस्ट में जाकर वहां से भी आप देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।